हलो गाइज नमस्ते जी वेलकम बैक तो हिमालन फैमिली मैन और वेलकम तो एपिसोड नमबर टू ओफ हार ट्रैक टू ब्यासकुंट तो गाइज एपिसोड नमबर वन में आपने देखा कि किस तरह से हमारा जो रोमाजकरी सफर शुरू हुआ ब्यासकुंट ट्रैक का धुंदी से और फिर्स्ट कैंपिंग साइट पलचाने आपने देखी और उसके बाद बकर्थाच कैंपिंग साइट भी हमने आपको तो इसी रोमाजकरी सफ़र को जारी रहते हैं और आपको दिखाते हैं अब सबसे पहले कर दिखने कर दो कि क्योंकि हम वेया प्लैनिंग की हम फ्रैंशेफा फिर्जाई करने वारे तो गाइस आप व्लॉग में एंट तक बने रहेगा सफर बहुत ही रुमाच का रही होने वाला है और यदि आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और यदि आपको व्लॉग अच्छा लगे तो आप इसे लाइक कमेंट और शेयर ज़रोर करें और यदि आपने एपिसोड नमबर वन अभी तक नहीं देखा तो पहले आप एपिसोड नमबर वन देखिए और उसके बाद आप एपिसोड नमबर टू देखिए यदि व्लॉग को एंड तक देखें तैंक यू सो मच कि अज़िए हम चल पड़े हैं जह चल पड़े हैं ने में जह राँ राँ आगा है तो आपके लग लग रहा है, सिधी चड़ा ही है वह हमें उपर ने गरना देगा वहां उपर प्यास कुन के ली लाइ Is bees komm Conference 20 miche कुतार देखो लोग मिले याके लग्वाय को Öजै कहा से लोग slitे कहासे यूग Okay you you went to friendship peak Oh my God great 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 hats up to you कुलूम कुलूम हाई क्या है चैसल में चैसल चैसल इ समक्राव इन प्रैप दिए प्रैश्ट और बादम में उप्रन तो यह अर्ब्राव उन यूचिक भी अरही है तो यह आदो यह अबेन बीम्हांच बेच्ट I have been trekking in all these areas, for the last 30, 35 years Okay, oh my god I have been to many very few places No in Laholland Spiti? Yeah in Laholland's Spiti, many places Okay Smodarsha, Barnarcha, yes, yes I have done like from Urgoos Urgoos Lake Kangla Okay Urgoos, sudah Boulder I have done for Spiti I have done many treks I have done Parangla trek to Ladakh की फिल्वारते की और की उपनीन इन जावन सारा पास खिर्णा ूमाłem बाखी पास ओमकास की बहुंट सारा बाट दो झाते पासे Eg mais तो र्यूस scholar बहुब56 खिश्यू हम्नि दोड़ फिर में में डूसी ब lot दो रच्भवस इंचे बाड लुकाश है Okay, it's Himalayan family man Himalayan family man Family man, yeah So we have been also tracking many places in Lahol and Spiti You know much more to explore What's your good name? Advait Nice, nice name And sir, you have a good name? I'm Yogesh Yogesh? Okay, Yogesh sir Nice to meet you, nice to meet you, Advait Okay, so definitely we know See you soon Okay, take care, bye-bye Himalayan family man Family man, yeah Bye-bye Frenchy Peak Wow, great So how was it? Pretty good, pretty good The weather is pretty nice Yeah It's time to go there Cool, cool I think right now in Delhi I think it will be almost 50 degrees Celsius 50 degrees Celsius And here Hey, what's your good name? You are from Vietnam? Yes, I'm from Vietnam Okay, what's your good name? My name is Huy Huy Wow, my God Yes, I have a trip to French Peak But I can submit to Okay, you could Yes Yes Why? What happened? Too exhausting Too exhausting Okay, actually the oxygen level is quite low Yeah Six hour after Go in the 40 degrees Yeah Yeah My name is CK Kayat Nice to meet you Nice to meet you Nice to meet you too Okay Malayan family man on YouTube Okay Okay Himalayan Himalayan family man Okay Definitely He's trekking He's trekking He's trekking He's going very fast He's going very fast He's going very fast I can't do anything Look at how he's reached My two steps and his steps He's ready He's got a dump You can see That's really I'm not at that point He's 不是 बज़ को लग रहा है वो अब रहे संबी करने वाला है जा शंकर महादें वह वाले मैं तो गया सब्सक्राइब थोड़ा सा ही रह गया इसंक थोड़ा सा उपर तौप यह पूछ ना पनतरा से पीस मिनद कर प्ला है देना हम पच्छ के ब्यास कोई जा हुए श्मियास जी थोड़ा सा हमारे प्लान में चेंज है हम लोग अब फ्रेंशिप जो पीक है उसका बेस केम्प यहां पर आगे देखिए तो पहले हम वहां जाते हैं और देखके रखते हैं जारा नेक्स टाइम यह देखिए को अगर क्लाइब करने का हमारा मन होता है तो हम थोड़ा एडी ले लिए कि कैसे हमारा बेस केम्प होगा और किस तरह से हमें चड़ाई करनी है और देखिए अब बहुत नजदीक हम ब्यास कुन के भी देखिए क्योंकि देखिए फ्रेंशिप पीक का बेस केम्प वहां पर आगे देखिए टेंट्स लगे हैं और यहीं से हम इस तरह से इतर होके वहां उपर टॉप पर तॉप पर देखिए वहां पर निकली और वहां से सीधा कहते हैं कि 15-20 मिनट का रास्ता है और सीधा ब्यास कुन पहुंच जाए अर गैस हम वापसी में इस ट्रेक के नहीं आएंगे वहां देखिए अलवर वी कें व वापसी में वापसी में प्रीज चयोंच रिवारे के राइड साथ जुट्रैक है उस थ्रेक से हम वापश आएंगे चले देखते हैं जरब फ्रेंशिप की कबडेस कैम्प I'm so happy guys and I feel so good so so good that I cannot explain it's just a feeling that one can feel you know and it can't be expressed guys seriously the contentment like satisfaction wow I'm so happy guys which peak is this? where is it? the peak is this? okay that's it guys French peak actually we are going to Biascund this place is good and safe wow are you here from Bapsi? yeah Bapsi Bapsi is here Bapsi is here Bapsi is here Bapsi is here yeah yeah look at our destination it's our destination trail beautiful we are going to reach there guys Biascund it's a place it's called Bakkar Thach so guys so guys this is the base camp for Friendship peak and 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 for so in and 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 और फिर्ट फुर्ट ट्रपनिक्ट रहे हैं के अब चले गाय्स अब बेस कैम कंप्लीट कर अब चलते हैं जाने ब्यास कुल कि ओर झाल झाल हां so guys be ready for the beautiful view so I will now go to the top for a walk अब हम पहुंचने वाले हैं व्यास कुंद और यहां तेकी चड़ाही थी और इसके बाद अब सीधा प्लेन है और हमें कहा कि 10-15 बिड़ा पहुंचाओगे देखिये दिखाते हैं आपको कैसा भी हुए आगे अब तो ब्यास कुंद दूर दूर तक दिखनी जा वेज़े अब यह समझे आने निच्छे की उपर है अब वह निच्छे मैप मारो दर असल चाहिए ओ देखो निच्छे यह ना हम तो पड़े उपर आगे यह की और तो नहीं तो अब हमारे बड़े भाई करने वाले हैं क्लाइबिंग यह दिखें गाइज नथिं इस पॉसिबल गाइज यह यह कोट इंको पूर पूरा सेट बैठता है गाइज दिखें अब तनी कौन सी चोटी पे जा रहे है इने ने सोना वापस आओ अब बड़े भाई नहीं मानने ओले गाइज देए उपाज के उपर बें टिब बे निकलना है बाजसमाजी से उपन जाओ अब हो गया अरे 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 गो परेगो देखो परेगो परेगो देख कैसे घरो हाथी लाओ वाओ अमेजिंग आइज अमेजिंग बैठो वह बैठो नीचे बोलो जैशंकार हर हर महादेव तो गाइस वो देखिए वो है ब्यासकुन गाइस अभी हमें थोड़ा सा और डाउन जाना पड़ेगा काफी हाइट में आगे और ठीक हाथा कि यह जो ट्रैक है ना ब्यासकुन का यह इस वाली साइट से जादा इजी है और वहां देखिए यह जाएंगे वाटरफॉल भी और वाटरफॉल के बास भी जाएंगे वाओ आज बहुत सरे काम एक साथ हो गए फ्रेंड्शिप पीक का बेसकेंप भी ब्यासकुन भी और वहां पर एक मीनी वाटरफॉल है हम लोग भाज के ब्यासकुंद थोड़ा सा क्या है ना ब्यासकुंद अभी हलका सा हाफ रोजन है और हाफ जो मैड्ट हो गया है पूरा वियू नहीं दिख रहा है ना नीचे वाले ही थारो इसका ट्रैक इंदर वाला नहीं है इसका तो यह देखे गाई जा रहे हैं देखि देख लो है पॉसिबल गिनी एनी तो परे से चलते हैं किया आओ दब किया लगया है कुप खिलग यह तो झाल धिए ट्रॉमा त stub किंगा जाओ का यह नगा प्व्स के शोख गुर्चΤ ए हुआ की को ए ए लोगो रुगो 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 हुआ है कि आज भी आज भीर एंसे मुलाकत होगी कि आज को एक पोईन है भीर लुट हैं मसना कि एक रहे लिए कर दे oder से झी ли जा हब कि ठूँननी पूली हिए कि जा घ душ और सुछर सुनों कि इंड हाई को हमाए कर दूँना कि उॉजन मुवाइल या मुवाइल आत्में है क्योंकि अगर मैस किट कर गया तो मुवाइल भी चला जाएगा कर अगरा कि मुवाइल या वाइल या या व्या अगरा कुछ हमारे गाइस कि अपनों था ना किसमें अडश्ना कुछ अडवेंचर थो तो होता ही है है तर सथरां में जाएंगे निचे है है कि दिखनी चीति ऐसे करके सबसे बड़ी बात लिए ना कि जो हमारी बैलेंसिंग होती है ना पाड़ों में वह बनी रहती है अगर आप प्लेन में चलते रहेंगे न तो आपका बैलेंस नी रही है न फिर वह यह ना आतद भी चूट गी न बाइस यार यह जो विव बन रहा है ना रुब आप यहां समनाव नीचा वीडियो यह एवे यह ले जैने समय क्यों झाप जो सकते हैं क्यों मार्ने काम असा बहत प्ले गवास ने वत में प्लेब प्ले कैसे लात देंगे हमारे मावाब ना किसे का सिर्ध यह बार नहीं है कि है रीजल स्वानी यह आस चुद्प मॉटा टा प्यास भी लगी है ये, finally guys, देखिए, तूरा पहाड में क्लास के लिया हो देखिए, अब ग्लेशर के उपर अब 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 कि अब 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 भी आज़गे फ्रेश मोटर अब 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 अ स्भानी आ रहा है अब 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 अबय पानी फिल में अब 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 को हर बहादे हर बहादे यह लिखिए ग्यास कुन इस के मड़ आरो इस पाले को दो जा से फ़ो कि रहा है महाद देखिए ओम झार महाद कि हमादे जा अरिशिप्यास, जा अरिशिप्रास जा अरिशिप्रास घज हूँ हे ड़के माँंटेन, फ़्यारी देखिए गए अश्ट। इतना मन को मेरे सबून मिला है ना मैं बता नी सकता हूंगा और यह रहा देखें ब्यास कुंड लेकिन ब्यास कुंड भी थोड़ा सा हाफ फ्रोजन ही है और एक तरफ पूरी बरफ जमी है देखें वहाँ पानी साफ है और आप इमेजन कीजिए कि जब पूरी बरफ पिगल ज अबेजिंग मजा अगया हर हर महादेव ओम नमस्षिवाइब तो गाइस ब्यास नदी के बारे में आप जानते होंगे ब्यास कि माचल में जो फाइव रिवर्स है में हमारे जैसे यमुना सतलोज ब्यास हो गया रावी हो गई है चंद्रा भागा जो चिना बनती है तो उन् अश्जबन स्था करें कि अब देखि नहां कितना फ्रेश वाटर भॉकल वाइट मिल्की वाटर तो यह है गाइस ब्यास कुंड्ट और व्यास कुंड को ही ब्यास नदी का उध्यमत सतल्माना जाता है ओर इसी ब्यास दिको शंसकित में बिपाश्या और वैडेकाल में इसी को ही अरिजग्या की नाम से जना याता था और ब्यास कुंड का नाम रिशी ब्यास की तपस तली होने के कारण इसका नाम ब्यास कुंड पढ़ा क्योंकि रिशी व्यास यहाँ पर तपस्या करते थे और यहाँ पर वो सनान किया करते थे और इसी कारणे से ब्यास कुंड और ब्यास कुंड के नाम पर ही नदी का नाम ब्यास पड़ा पौरानिक समय में रिशी वशिष्ट जी जब अपने श्रीर का त्याग करना चाहते थे तो उन्होंने अपने श्रीर को रसियों से बांद कर वो ब्यास नदी में कूद गए लेकिन ब्यास नदी ने रेट का रूप धारण कलिया और उन्हें वशिष्ट जो एट प्रिजट जो वशिष्ट प्लेस है वहाँ पर उनकी रसियों को खोल कर उन्हें वहाँ पर बहार निकाल दिया उसके बाद रिशी वशिष्ट ने ब्यास नदी के किनारे पर ही अपना रहने का स्थान चुना और वही स्थान प्रिजन्ट में वशिष्ट जगा है जहां पर रिशी वशिष्ट ची का अभी भी वहाँ पर टेंपल और रथ है और यदि इत्यास की बात करें तो 326 BC में जब अलेक्संडर ग्रेट जब इंडिया को कंकुर करने आये तो उस समय यही वो रिवर थी ब्यास नदी जहां पर उनके सोल्जिस ने उसको पार करने से इंकार कर दिया था और इस वज़ए से सिकंदर को वापिस लॉटना पड़ा था और गाइस यही नदी हिमाचल में ब्यास कुंड एक नॉर्मल लेक नहीं है व्यास कुंड इसा हॉले लेक जिसका संबंद रिशी वेद व्यास जी से जिन्होंने हमाबारत लिखी है यह उन्हें की ही तपोस तली हुआ करती थी और यही पर वो इसे पुवितर कुंड में वो सनान किया करते थे तो गाइस यहां पर द्यान दें जब भी आप ब्यास कुंड आएं तो आप खास का साफ सफाय का विशेश द्यान दें और यहां पर गंदगी पिल्कुल भी ना फैलाएं गाइस यह सभी से रिक्वेस्ट है और आप इस जगह की ब्यूटी को इंजॉय के जिए और आप ब्यास कुंड के दर्श आप फ्रेंड्शिप बेस केंप भी हो गया तो वाटरफॉल को भी देखी लेते हैं तो वाटरफॉल को देखने के बाद हम नीचे वाले बेस केंप पे निकलेंगे जो रिवर के राइट साइड पे था मजा आ गया इसा अमेजिंग अबर गाइस मैं आप लोगों को यह सु मतलब जुलाई के महीने में उसे कवर कर रोगा आप इंदा फर्स्ट रीक आप जुलाई तो अगर बरसात ना हो तो बैस्ट रही है क्योंकि जुलाई में क्या होगा ना जो जो ग्लेशियर था वह पूरा बिगल जाएगा और बुलूइश वाटर हो जाएगा पूरे वावे पे आचुके हैं और दशन भी कर लिए हुआ हैं अर अराम से गरणीर तो लग वग कर दो कर दो